सो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग सभी? I hope आप सभी लोग बढ़िया होंगे, पढ़ाई वढ़ाई कर रहे होंगे। तो इस वीडियो में बात करेंगे एक बहुत बड़ा डाउट जो स्टूडेंट के मन में इस समय चल रहा है कि कौन सी ब्लूप्रिंट हम लोग फॉलो करें, 2023 की ब्लूप्रिंट फॉलो करें या फिर जो सैंपल पेपर आ रहे हैं उसके हिसाब से हम लोग ब्लूप्रिंट बनाकर तैयारी करें। तो इसके ऊपर वैसे तो हमने पिछले वीडियो में बात करी थी, लेकिन वहां पर हमने पूरी तरीके से आपको बताया नहीं था। हम लोगों ने सोचा था कि आपको समझ में आ गया होगा, लेकिन अभी भी बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज हैं किस तरीके से हम लोगों को ब्लूप्रिंट फॉलो करनी चाहिए। तो इसके ऊपर हम लोग बात करने वाले हैं। तो देखिए, सबसे पहले तो आपको ये बता दें, अगर आप लोगों ने 2023 की ब्लूप्रिंट के अकॉर्डिंग पढ़ाई करी है या फिर अभी भी आप पढ़ाई कर रहे हो तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप लोग कर सकते हो। जो इस साल सबसे बड़ी चीज देखने को मिल रही है, जो कि अच्छी चीज है हमारे लिए, वो ये है कि जो क्वेश्चंस आ रहे हैं, जो ब्लूप्रिंट, जैसे हमारे पास ब्लूप्रिंट में मान लो 2 नंबर का क्वेश्चन था, अब यहाँ पर 4 नंबर का आ रहा है, तो ऐसा नहीं हो रहा है कि नया क्वेश्चन बन के आ रहा है। क्वेश्चन जो होते हैं जो पुराने आ रहे थे वही क्वेश्चन आ रहे हैं, बट इस बार क्या हो रहा है, जैसे 4 नंबर का क्वेश्चन आ रहा है हमारे पास, तो वहां पर 2-2 नंबर के जो पहले क्वेश्चन आते थे, ठीक है, पहले एक ही क्वेश्चन आता था, लेकिन अब एक ही में 2 पॉइंट बनाकर, जैसे पॉइंट नंबर 1, पॉइंट नंबर 2, उनमें 2-2 नंबर के क्वेश्चन ऐड कर देंगे। तो ऐसे करके 2-2 से मिलकर 4 नंबर का क्वेश्चन बन रहा है। तो ऐसे में आपके लिए बहुत बड़ा फायदा ये है कि नए क्वेश्चंस mp board ऐड नहीं कर रहा है, वो पुराने क्वेश्चंस जो आ रहे थे पिछले 12 सालों में उन्हीं को रिपीट करे जा रहा है। ओके, सो आपने जो पढ़ाई करी है, जिस बेसिस पे आपने पढ़ाई करी है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप सभी लोग बहुत अच्छा स्कोर करने वाले हो अपने एग्जाम में। ओके, अब बात करते हैं ब्लूप्रिंट की कि 2023 की ब्लूप्रिंट फॉलो करें या फिर सैंपल पेपर के अकॉर्डिंग चलें। तो आपको जो सबसे बड़ा डाउट था कि कोई ऐसा क्वेश्चन तो नहीं आ जाएगा कि हम लोग ब्लूप्रिंट अलग पढ़ेंगे तो हमारे पास नया क्वेश्चन आ जाए, उसके अकॉर्डिंग नया क्वेश्चन बन जाए, तो वो डाउट तो हमने आपका क्लियर कर दिया है कि नए क्वेश्चंस mp board नहीं देने वाला है। हो सकता है कि जो 2 नंबर के क्वेश्चंस होते हैं हमारे, वहां पर कुछ लॉजिकल क्वेश्चन आपको दे दे mp board, बट इसकी संभावना बहुत कम होती है। अगर आप लोगों के कुछ सब्जेक्ट्स ऐसे हैं जैसे Physics हो गया, या फिर आप लोग अकाउंटेंसी वाले हैं, या फिर बिजनेस स्टडी आपके सब्जेक्ट्स हो गए, तो यहाँ पर जो 2 नंबर के क्वेश्चंस होते हैं वो लॉजिकल क्वेश्चन बन सकते हैं। लॉजिकल क्वेश्चन का मतलब क्या होता है? लॉजिकल क्वेश्चन का मतलब यहाँ पर यह होता है जहां पर आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़े। इस प्रकार के क्वेश्चन सिर्फ 2 नंबर में बनते हैं mp board में। बड़े क्वेश्चन जो होते हैं वो रिपीटेड ही आते हैं ज्यादातर। ओके, सो आप लोग जिस तरीके से तैयारी कर रहे थे वैसे ही तैयारी करते रहें। अगर आपको फॉलो करना है ब्लूप्रिंट तो हम आपसे ये कहेंगे कि अगर आप लोग 100% श्योर होना चाहते हो तो आप लोग दोनों ब्लूप्रिंट के अकॉर्डिंग पढ़ाई करें, सैंपल पेपर के अकॉर्डिंग भी पढ़ाई करें, साथ में जो 2023 की ब्लूप्रिंट थी उसके अकॉर्डिंग भी पढ़ाई करें। ओके, क्योंकि सैंपल पेपर से पूरी तरीके से क्लियर अभी भी नहीं हो रहा है कि क्या यही सैंपल पेपर का जो स्ट्रक्चर होगा वो आपकी बोर्ड एग्जाम में देखने को मिलेगा। ओके, सो आप लोग पूरी तरीके से रिलाई नहीं हो सकते सैंपल पेपर के ऊपर, और ना ही 2023 की ब्लूप्रिंट के ऊपर हो सकते हो रिलाई। तो हम बोलेंगे कि दोनों को चलने दो साथ साथ, तब जाके आप लोग अच्छी तैयारी कर सकते हो। अच्छी तैयारी का मतलब 95% से ऊपर आप लोग ला सकते हो। बाकी टेंशन वाली बात बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि जो लेवल है क्वेश्चन का वो सेम वही आ रहा है जो यहाँ पे आ रहा है। तो जो आपका सबसे बड़ा डाउट था ना ब्लूप्रिंट को लेकर, आप फालतू ही टेंशन ले रहे हो, टेंशन वाली बात ही नहीं है यहाँ पर ब्लूप्रिंट में। ओके, सो ये सब कुछ था। आई होप आप सभी को समझ में आ गया होगा। इसके अलावा सब कुछ स्ट्रक्चर वाइज हमने प्रोवाइड कर रखा है MP board education app के ऊपर। Important questions, important objective, important numericals, इसके अलावा best study material MP board education app के ऊपर हमने पहले ही अपलोड कर रखा है। ओके, कोर्सेज आपके लिए बना रखे हैं, अब तो आपके लिए डाउट सेशन भी हम लोग लाने वाले हैं। तो बहुत सारी चीजें हैं, बहुत सारा कंटेंट आपके लिए, बेस्ट कंटेंट mp board का जो है वो MP board education app के ऊपर, साथ में हमारे Telegram Channel के ऊपर अपलोडेड है। तो बने रहे हमारे साथ। यही था इस वीडियो में। Thank you everyone.